Hello students, today we will go through the textbook, chapter number 2, exercise तो मैंने कराया हुआ है, लेकिन अभी हमनों textbook reading करेंगे, right, textbook reading करने के बाद मैं उस paragraph में से question पोचूँँगा, just like as English, ठीक है, chapter का नाम है, interrelationship between living things, मतब living things की बीच में क्या relation है, एक living things का, दूसरे living things की क्या relation है, अब जैसे हैं आप एक question दिया है, An old age, old, an age old tree with a thick strong tree gives deep dark shade from the scorching the sun, like an old man's beard with many strands, it has rope for swigging from every branch, मतब यहां पे यह पेड है, which is this, which is this tree in the picture, यह picture में कौन सा पेड दिखर है अपने को, अपने को जनरी बन्यान ट्री दिखर है, right, बन्यान ट्री का जो थीक होता है, जो ट्रंक होता है, वो बहुत स्ट्रॉंग होता है उसके जो ब्रांचे से निच्छे की तरफ जुके हुए रहते हैं, जिससे हम लोग इसको swigging के लिए यूज कर सकते हैं, is this clear, और इतना घनादार रहता है कि वहाँ पे कोई भी family वेट कर सकती है, now the next, plants in our surrounding are useful to us in different ways, the names of some plants are given below, for what purpose do we use their leaves, अभी बैटवलीन है, flame of forest है, fangwick ह यह सब जो plants के पत्ते हैं, वो medicinal plant है, मतलब यह सब हम लोग as a medicine के form में यूज करते हैं, या अपने रोज के खाने में यूज करते हैं, is this clear, अब हम लोग नीचे आते हैं, नीचे आले paragraph पे, the needs of living things are made in the environment, मतलब क्या, मतलब जो हमारे environment भी जो चीज़े हैं, वो हमारी जरूरतों को पूरा करते हैं, we have many needs like food, water, air, cloths and shelter, all the needs are made in our surrounding, जो भी जरूरते हैं, हमारे surrounding में हमको मिल जाते हैं, in fact, food, water and air are the needs of all living things, मतलब पानी हो गया, भोग, खाना हो गया, हवा हो गया, जो are all fulfilled in the environment, environment में fulfilled होता है, environment की जरूरतों को पूरा करता है, right, environment से हमारी जरूरते सारी पूरी होती है, but there are different in the needs of each kind of living things, हर एक लोगों की हर एक living things की जरूरते अलग-अलग है, for example, the water that a mouse drink in an entire day would not be enough for an elephant even at one time, चुहा जो पानी पीता है, वो चुहा जो एक बार में पानी पीता है, elephant के लोग एक बार में भी enough नहीं होगा, चुहा जो पूरे दिन में पानी पीता हो, elephant को एक बार में उससे ज्यादा लगता होगा, तो यह इस paragraph है हम लोग क्या समझा, कि हमारी जो भी जरूरते है, रोट कुछ क्वेशिन पुछ है बटर फ्लावर्स का नेक्टेर पीता है तो फ्रॉग ऐसा कर सकते हैं नहीं कि इस नद्यों मैं प्लांटी में उकते हैं सबकी जरूरुते भी अलग है सबका फंस्चन भी अलग अलग है दूसरा कोश्छ अन्यु कन और इसली अबल हो एमल ब्र fragrance है अगर सब्रॉच आदां व्याइन परेड़ सकते हैं ब्वार्रीत Is this clear? Next questions. Next paragraph is. इस picture में अपने को दो boxes बनाने को भूला है. यह try this है. दो plant rope है. एक संलाइट में रखा और एक संलाइट में रखा और एक संलाइट में रखा. तो क्या होगा? जो संलाइट में रखेंगे bow to grow करेगा. इसको energy नहीं मिल रही है, sunlight क्या गड़ता है, पानी क्या गड़ता है, अपने वो energy देता है, लेकिन जो दूसरी चीज़े है, जिसको हम लोग ने बंद रूम में रखा है, खाली पानी दिया है, sunlight नहीं मिल रहे है, तो वो क्या हो जाएगा, खराब हो जाएगा, तो यह दोनों try this करने को भूला है, ठीक है, इसमें sentence का मतलब क्या बता है, इसमें पानी ताइब लिविंग तिंग्स कहां पे रहेंगे, जहां पे उसकी सरी जरूरते पूरी होती है, इस दिस क्लियर, let's take the example of tiger, tiger has strips, tiger को strips होता है, यह धारिया होती है, tiger lies in wait for its prey, among all tall grasses, tiger जो है wait करता है, बड़े बड़े घासों के बीच में, उसके सिकार के लिए, its prey cannot see it in the grass because of the strips, उसका जो सिकार होता है, वो tiger को देखने हैं पाता, घास के बीच में, क्योंकि इसको strips होते है, there are animals like the deer, nilgai and bezen in the grassland, grassland में यह सब जानवर होते हैं, deer हो गया, nilgai हो गया, bezen हो गया, when the tiger is hungry, जब भी tiger भूखा होता है, it can feed on them, tiger उनलों को खाता है, right, for a tiger, there also needs to be a water hole nearby which never dries up even the summer, tiger के लिए क्या चिये, एक water hole चिये, नजदिक में, जो summer में क्या हो जाता, सूख जाता है, there must also be dense vegetation, tall grasses, or caves in hills, or mountains in the area, so that the tiger can find shelter, tiger को बड़े-बड़े घास वाला जगर चिये, vegetation चिये, गुफा चिये, जहां पर वो क्या कर सकता है, tiger shelter ले सकता है, tiger inhabits an area where all these things are available, tiger के लिए ऐसी जगा पर आता है, जहां पर यह सब चीजे available है, is this clear, तो इस पूरे paragraph में अपने हो क्या देखने हुआ है, tiger का बड़ी है, उसके बड़ी पर strips होता है, उसके बाद tiger जो है, बड़े-बड़े घासों में वेट करता है, सिकार का, सिकार उनको देखने हैं पाते हैं, बहुत सारे animals है, deer है, निलगाया, बीजन है, जो grassland में रहते हैं, जो tiger जब भूखा होता है, तो tiger उनलों को खाता है, correct, tiger जो है, उसकी ज़रूरत water hole से भी पूरी होती है, tiger हमें सब water hole के नजदी करता है, जो summer का time दे भी सुख जाते है, बहुत सारे vegetation है, tall grasses है, keo से, fields है, mountains है, so that tiger can find shelter, tiger को क्या मिल सकता है, shelter मिल सकता है, tiger inhabits an area where all these things are available, tiger ऐसी जगह पे रहते हैं, जहां पे ये सब चीज़े अवेलेबल रहे, is this clear, next question, next paragraph, next paragraph है, we get milk, meat, eggs and several other things from animals, animals से हमनों को meat मिलता है, eggs मिलता है, other things मिलता है, some animals are useful for carrying burdens on drawing cards, कुछ animals जो बहुत useful होते हैं, क्योंकि उन लोग अपने पीट पे वजन लेके घूमते हैं, domestic animals are also used to help the heavy farm work in field, domestic animals जैसे cow, buffaloes हो गए, इन लोग क्या करते हैं, हमें, किसानों को help करते हैं, dogs guard our houses, sheep, users wool, कुटा हमारे घर की रखवाली करते हैं, और sheep हमें wool देता है, is this clear, next is, even the excret of domestic animal is used to human beings, domestic animals का जो, मतब, excret, मतब, उनके bodies है, जो waste चीज निकलती है, वो भी human being के लिए useful है, जैसे गाय का गोबर, भैस का भी जो रहता है, वो सब material जो है, जो भी उन लोग गोबर होता है, वो क्या है, human being के लिए useful होता है, dung of cattle is made into dung cakes, cattle के जो डंग होते हैं, उसको dung cake बनाते हैं, they are combustible, they are used in some places as fuel, वो combustible होता है, जलना, जल्दी जलता है, अब वो fuel के लिए useful होता है, when they burn, they give out smoke, जब यो चलता है, तो धुआ देता है बाहर, combustible gas called gober gas, is also obtained from cattle dung, जो gober gas होता है, वो अपने को cow dung से, cattle dung से मिलता है, that too is used as fuel, वो भी fuel के लिए useful होता है, it burns without smoke, वो जो gober gas होता है, वो बिना धुए के जलता है, cattle dung used for plastering mud houses, mud houses को plaster करने के लिए, cattle dung used होता है, manuals made from cattle dung and sheep pellets, are good for plants, जो खाद बनता है, cattle dung से और sheep pellets से, वो बोध plants के लिए बोध अच्छा रहता है, farmer used them for growing crops, farmer लोग उसको खेती के लिए यूज करते हैं, is this clear, तो मैंने यह जो भी paragraph पड़ा है, उसका मैं questions लिख रहा हूँ, वो question के answer आपको खुद से ढूण के देने हैं, is this clear, मैं question का आप भी बताता हूँ क्या है, इस 8 questions answer, you have to write in the notebook as a homework for today, पहला question है, from where do we get our needs satisfied, हमारी जरूरते कहां से पूरी होती है, how is the cattle dung useful for human being, cattle dung human being के लिए कैसे useful है, which body structure does help tiger to catch the prey, tiger का कौन सा body structure, tiger को सिकार करने में help करता है, which needs are satisfied from environment, environment से कौन से जरूरते पूरी होती है, from where do we get silk, silk हम को कहां से मिलता है, how are trees useful for monkey, tree जो है monkey के लिए कैसे useful है, how are trees useful for birds, birds के लिए कैसे useful है, what happen if termites make a tree hollow, termites ने अगर पूरी tree को कवर कर लिया, तो क्या होगा, all these questions answer, you have to search from the paragraph, आपको ये जो आज मैंने रीड के, आज जो भी paragraph मैंने रीड के, उसमें से आपको ये answers मिल जाएंगे, right, from 5th to 8th questions answer, I already given in the previous video, right, now but rest of the questions, you have to search from the paragraph, it is very easy, if any doubt is there, please ask, thank you, have a great day, and after completing your homework, please send your completed homework photo in the group, it will be very beneficial for other students, thank you, have a great day.